Now students activity 11.12 को आप देखोगे, ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस एक्टिविटी में कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपको बताया गया किसके बारे में, इलास्टिक potential energy के बारे में बताया गया। किसके बारे में बताया गया? इलास्टिक potential energy के बारे में बताया गया। Elastic P dot E, P dot E का मतलब potential energy. Elastic potential energy क्या होती है? जब किसी बॉडी के कॉन्फ़िगरेशन में चेंज होता है, यानी कि उसके शेप या साइज में चेंज होता है, क्या करके? वर्क करके। जब हम किसी बॉडी के ऊपर वर्क करते हैं और उसके कॉन्फ़िगरेशन में चेंज होता है, ठीक है, यानी कि उसके शेप और साइज में चेंज होता है, तो जितना हम वर्क करते हैं वही वर्क उसमें as a potential energy store हो जाता है। और जब शेप या साइज में चेंज होता है किसी बॉडी की, तो उसमें जो potential energy स्टोर होती है उसको हम इलास्टिक potential energy बोलते हैं। और इस इलास्टिक potential energy की हेल्प से वो बॉडी वर्क कर सकती है। ठीक, आइए दिखाते हैं आपको। तो इस एग्जाम्पल को देखिए, कह रहा है take a bamboo stick and make a bow as shown in the figure. ठीक, एक bamboo ले लो, बांस का जो डंडा आता है उससे एक उसमें स्ट्रिंग बांधो, ये वाले एंड पे, ये वाले एंड पे स्ट्रिंग बांध के इस तरीके से एक धनुष बना लो, ठीक है। या आप मेले में चले जाओ कहीं, वहां से खरीद के ले आओ, धनुष मिलते हैं छोटे छोटे वहां पे। कह रहा place an arrow, make of a light stick it with one end suppose by stretch the string. ठीक है, एक एरो भी कह रहा है बना लो, अरे बाजार से खरीद लो भाई, ठीक, एरो लगा दो इसमें स्ट्रिंग में। कह रहा now stretch the string and release the arrow. ठीक, इस स्ट्रिंग को ऐसे पीछे खींचो। अब मेरी बात ध्यान सुनो, जब स्ट्रिंग को ऐसा आप पीछे खींचते हो तो आप क्या कर रहे हो, आप स्ट्रिंग के ऊपर वर्क डन कर रहे हो, या आप बोल सकते हो पूरे सिस्टम के ऊपर वर्क डन कर रहे हो। सिस्टम क्या है? ये पूरा एक सिस्टम है, ठीक। ये देखिए, ये बो और ये स्ट्रिंग, खासकर आप स्ट्रिंग को खींच रहे हो जब पीछे इस तरीके से, तो बो अपना शेप यहां से चेंज करेगा। धनुष जो है पहले ये ऐसे था, ये ऐसे गोल घूम जाएगा, ठीक। इसने अपना शेप चेंज कर लिया, तो इसके शेप को चेंज करने में, इसके कॉन्फ़िगरेशन को चेंज करने में आपने जो वर्क किया है, डोरी को जो खींचा है, स्ट्रिंग को जो खींचा है, वही work as a elastic potential energy इसमें स्टोर हो जाता है। यस, मान लो आपने इसको इस शेप से इस शेप में लाने में वर्क किया कितना, 5 जूल का मान लो, तो अब इसके पास कितनी इलास्टिक potential energy हो गई, इसके पास इलास्टिक potential energy कितनी हो गई है, 5 जूल की। ओके स्टूडेंट्स, ठीक। तो जैसे ही आप इसको छोड़ देते हो, जैसे रिलीज करोगे, ये सारी की सारी इलास्टिक potential energy की हेल्प से ये जो सिस्टम है पूरा बो का और स्ट्रिंग का, ये वर्क कर सकता है। किसके ऊपर? एरो के ऊपर। ये एरो के ऊपर फोर्स लगाता है और एरो ऐसा आगे निकल जाता है, ठीक। यानी कि एरो के पास क्या आ गई, kinetic energy. कितनी? जितनी इसमें potential energy थी। आइडल केस लेके चल रहा हूं मैं, ठीक। हालांकि कुछ एनर्जी इधर उधर वेस्ट हो जाएगी, हीट वीट के फॉर्म में रेडिएट हो जाएगी, तो वो सब बात अलग है, वो मैं इग्नोर कर रहा हूं उसको। आइडियल केस में हम मान रहे हैं ये पूरा का पूरा जितना मैंने वर्क डन किया था, तो ये वर्क डन पहले as a elastic potential energy में चेंज हो गया, 5 जूल की इसमें इलास्टिक potential energy आ गई। अब जैसे ही इसको हम रिलीज करेंगे, ये इलास्टिक potential energy किसमें चेंज हो जाएगी, kinetic energy में, ठीक है। तो अब इस, इस एरो के पास कितनी kinetic energy आ जाएगी, 5 जूल की। बस यही प्रोसेस है पूरा, बस।
यही बात आपकी किताब में लिखी, कह रहा है notice the arrow flying off the bow, notice the change in the shape of the bow. ठीक, बो के शेप में चेंज आ गया था धनुष के शेप में, और मैंने आपको बताया था अगर वर्क करके किसी बॉडी के शेप में चेंज आ जाता है तो उसके पास कौन सी एनर्जी होती है, इलास्टिक potential energy. ठीक, कह रहा है the potential energy stored in the bow due to the change in shape is thus used in the form of kinetic energy in the throwing of arrow. मैंने आपको बताया जिस बॉडी के पास एनर्जी होगी वो वर्क कर सकती है, हाँ कर सकती है। तो आपने जो वर्क किया वो as elastic potential energy bow में स्टोर हो गया। फिर जैसे ही आपने उसको रिलीज करा तो उसके पास जो इलास्टिक potential energy थी बो के पास, वो भी तो वर्क कर सकती है। जिस बॉडी के पास एनर्जी होती है भैया वो वर्क कर सकती है। ठीक, तो उसके पास इलास्टिक potential energy थी, ये वर्क कर सकती है। इसने वर्क किया एरो के ऊपर, यानी कि फोर्स लगा के उसको डिस्प्लेस कर दिया ऐसे, तो वो वर्क फिर से kinetic energy में चेंज हो गया। जो इसने वर्क किया फिर से वो kinetic energy में चेंज हो गया, एरो की kinetic energy बन गया वो। ये सीधे शब्दों में बोले तो एरो के पास kinetic energy आ गई, कितनी, फाइव जूल की। ठीक, सो ये हो गई बच्चों एक्टिविटी आपकी।